जय हिंद, वंदे मातरम। तो आज हम आपसे बात करने वाले यहाँ पे आपका मिड टर्म का एक सब्जेक्ट है यहाँ पे fundamentals of horticulture BSc agriculture में, जो कि फ़र्स्ट ईयर फ़र्स्ट सेमेस्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे सब्जेक्ट माना जाता है, ठीक है। तो डिटेल में हम बात करेंगे, इसके बहुत सारे क्वेश्चंस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आते हैं और एग्जाम में बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में सॉल्व करेंगे, तो डिटेल में देखते हुए चलना। और क्वेश्चंस भी हैं आपके, जो कि पाँच क्वेश्चंस आपके आते हैं तीन तीन नंबर के, उनको भी हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना कि टिप टू क्वेश्चन आपको रखे हुए मिलेंगे पेपर में, बहुत सारे क्वेश्चन हो सकता है चेंजेस मिले, ठीक है, क्योंकि Horticulture में ना बहुत सारा चेंजेस देखने को मिलता रहता है पेपर में। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आ सकते हैं, है ना, थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाएगा और आपको मैं कुछ क्वेश्चन ऐसे बताऊँगा जो आपको पढ़ना पड़ेगा, है ना, तो उनको ध्यान से देख लेना, जो कि हर साल रिपीट होते हैं, बिल्कुल सेम पैटर्न होता है। और अभी तक आप हमारे अगर टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हो तो लिंक उसके डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Agri journey करके मेरा टेलीग्राम चैनल है और आप टेलीग्राम पर सर्च भी करोगे Agri journey तो आराम से मिल जाऊँगा। और INSTAGRAM की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, कोई भी आपको डाउट हो आप आस्क कर सकते हो, ठीक है। बाकी भाई सपोर्ट करो यार, थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो, है ना, क्योंकि क्वेश्चंस को बनाने में थोड़ा मेहनत लगती है और खुद से ही बनाते हैं सारी चीजें। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार थोड़ा सा सपोर्ट करो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, लाइक कर दो और देखा करो यार डिटेल में चीजों को, है ना। बट स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन आपका जो यहाँ पे दिया हुआ है, फ्रेंच बीन की एंथ्रेक्नोज प्रतिरोधी किस्म है। जो फ्रेंच बीन है इसकी आपकी ऐसी एंथ्रेक्नोज जो कि मेनली आपका मैंगो में भी बहुत लगता है, तो एंथ्रेक्नोज की जो रेजिस्टेंस वेराइटी कौन सी है? तो देखो ये कुछ वेराइटीज दी हुई यहाँ पे फ्रेंच बीन की, उनमें रेजिस्टेंट जो वेराइटी आपकी ट्वीड वंडर करके एक वेराइटी है जो कि रेजिस्टेंट वेराइटी मानी जाती है, तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो एक आपकी वेराइटी यहाँ पे दी हुई है कन, कंटेंडर करके दी हुई है, तो ये आपकी है नहीं। बाकी ट्वीड जो वंडर करके है ये आपकी जो है रेजिस्टेंट वेराइटी है एंथ्रेक्नोज के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। सीपीसीआरआई लोकेटेड कहाँ पे भाई? सीपीसीआरआई आपको पता है सेंट्रल प्लांटेशन जो आपका इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पे स्थित है प्लांटेशन, ठीक है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश, बेंगलोर, कर्नाटका या तमिलनाडु। तो जो कासरगोड आपका केरल में है वहाँ पे आपका जो प्लांटेशन रोपड़ फसल अनुसंधान संस्थान स्थित है। राइट आंसर आपका इसका डी हो जाएगा, ठीक है। याद रखना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लेता है एग्जाम में। और इसकी स्थापना स्टेब्लिश कब हुआ था? तो 1960 में स्टेब्लिश हुआ था, 1916 में, इसको याद रख लेना आप, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड की, ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है। International society for horticulture science का मुख्यालय कहाँ पे, हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका बेल्जियम में है, इसको भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ही पूछते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पे पूछा हुआ है कि फलों की हरारी हटाने के लिए किस रसायन का उपयोग किया था। हरारी का मतलब हरापन, डी ग्रीनिंग, ठीक है। आप इंग्लिश में भी देख सकते हो, which chemical is used for degreening ऑफ फ्रूट, अगर फ्रूट में डी ग्रीनिंग करनी है तो उसके लिए किसका यूज करोगे? तो ऑप्शन भी आप यहाँ पे रीड कर सकते हो कौन कौन सा ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे फर्स्ट बोला हुआ है आईबीए, इंडोल ब्यूटायरिक एसिड, साइटोकाइनिन हो गया आपका, जिब्रेलिक एसिड हो गया और यहाँ पे एथाइलिन हो गया। तो आपका जो है मेनली डी ग्रीनिंग करने के लिए यूज करते हैं एथाइलिन का, ठीक है। आपको पता है फलों को पकाने के लिए तो इसका यूज करते हैं भाई एथिलीन का, याद रख लेना, डी राइट आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर फोर का। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो यहाँ पे पूछा हुआ है अपने से India is a known as home of, मतलब इंडिया को किन चीजों का घर कहा जाता है? तो आपको तो पता है वेजिटेबल्स, स्पाइसेस है, मेडिसिनल फ्रूट्स एंड फ्लावर। तो इंडिया आपको पता है मसालों का जो है राजा माना जाता है, ठीक है, मेडिसिनल और औषधीय प्लांट्स का। ये तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है भाई एक नंबर में। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं नट, नट्स, नट्स के बारे में पूछा हुआ अपने से, तो क्या पूछा हुआ? नट्स की रानी पूछा हुआ, क्वीन ऑफ नट्स किसको बोलेंगे भाई क्वीन ऑफ नट्स? तो पीनट, ठीक है, मूंगफली, एरेकस हाइपोजिया, इसको आपका जो है क्वीन ऑफ नट्स बोला जाता है। किंग ऑफ नट्स किसको बोलते हैं? तो यहाँ पे वॉलनट को किंग ऑफ नट्स भी बोला जाता है, अखरोट को, ठीक है। इसका राइट आंसर आपका ये, ये हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर सॉरी सी हो जाएगा, याद रखना। नट का जो है आपका किंग कौन है? तो वो वॉलनट है और क्वीन आपकी मूंगफली मानी जाती है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का कि खीरा, ठीक है, खीरे के फलों को किस तापमान पर लंबे समय तक संग्रहित किया जा सकता है? Cucumber fruits can be stored for longer period at the temperature of, तो वो टेम्परेचर कौन सा है? तो वो सबसे सुटेबल जो टेम्परेचर है वो टेन सेल्सियस, दस सेल्सियस तापमान आपका सबसे सुटेबल माना जाता है। और अगर आपको खीरा को रखना है और 95, 93% के आसपास आपकी ह्यूमिडिटी होनी चाहिए भाई, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। क्यूकुम्बर के लिए आर्द्रता आपसे पूछ लेता है तो आर्द्रता आपकी तिरानवे परसेंट के आसपास और जो टेम्परेचर है वो दस सेल्सियस होना चाहिए क्यूकुम्बर के लिए। लॉन्ग टाइम तक आप, आप इसको स्टोरेज करके रख सकते हो। ये तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है, आपको पता है बहुत सारा बहुत बार रिपीट हो चुका है ये। Vegetables are rich source of, vegetable किसका रिच सोर्स माना जाता है? विटामिन का, कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन का या फैट्स का? तो आपको पता है वेजिटेबल्स और जो फ्रूट्स होते हैं वो मेनली आपका विटामिन और मिनरल्स के रिच सोर्स माने जाते हैं। तो राइट आंसर इसका ए हो जाएगा आपका, ठीक है, विटामिन मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको भी देख लेना आप लोग, पता ही है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नाइन का, ये पूछा हुआ है आपसे वायरस डिजीज ऑफ चिली, जो आपकी चिली है यानी मिर्ची है, ठीक है, कैप्सिकम एनम, तो इसमें मेनली कौन सी जो डिजीज है तो वायरस के द्वारा जो स्प्रेड होती है, फैलती है, तो वो है आपकी व्हाइट फ्लाई, ठीक है, याद रखना क्वेश्चन नंबर नाइन का ए हो जाएगा, व्हाइट फ्लाई मेनली आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर टेन का, इसमें क्या बोला हुआ है, फ्रेंच बीन में विटामिन सी सामग्री के आवेदन के साथ बढ़ाया जा सकता है। मतलब Vitamin C content in French bean में मेनली कौन सा कंटेंट आपका जो है जिसके उसकी उसके जो उसमें संगठन होता है, मतलब जो विटामिन होते हैं उनको इंक्रीज किया जा सकता है, ठीक है, फ्रेंच बीन में। तो उसके लिए किसका यूज करेंगे, कौन सा तत्व यहाँ पे दिया हुआ है, इंग्लिश में थोड़ा सा ट्रांसलेशन गलत हो गया इसका, है ना। क्वेश्चन नंबर टेन में जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन का जिंक, जिंक जेड एन, ठीक है। तो जेड एन आपका जो है यहाँ पे फ्रेंच बीन में इनके विटामिन को इंक्रीज करने में मदद करता है फ्रेंच बीन में, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर इलेवन का, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, ऑलरेडी आप सभी को पता ही होगा। चीनोपोडियम किसका परिवार है, तो किसकी फैमिली है भाई चीनोपोडियम? पोटैटो का, स्वीट पोटैटो, ओकरा या स्पाइनस। देखो स्वीट पोटैटो आपका पोटैटो का तो आपको पता ही है, सोलेनेसी, ठीक है, इसकी फैमिली है। स्वीट पोटैटो आपका अपोमिया बटाटा इसका वैज्ञानिक नाम है और इसकी फैमिली आपकी जो है कॉन्वोल्वुलेसी करके इसकी फैमिली है, ठीक है। और ओकरा का आपको पता है मालवेसी है, तो चीनोपोडियम जो रहेगी वो स्पाइनस, ठीक है, आपकी स्पाइनस की यहाँ पे फैमिली है। डी आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का, इन्होंने पूछा हुआ है निम्नलिखित में से कौन फूल गोभी की प्रारंभिक किस्म है। प्रारंभिक मतलब अंगेती किस्म पूछा हुआ है। Which of the following are earliest variety of cauliflower, तो कौन सी है भाई, कौन सी? पूसा केतकी, सिंथेटिक सेकंड, स्नोबॉल या नॉन ऑफ this. तो पूसा जो केतकी वेराइटी है ये आपकी फूल गोभी की अंगेती किस्म मानी जाती है, अर्लीस्ट वेराइटी है। फूल गोभी को डिटेल में पढ़ के जाना भाई, क्वेश्चन बनते हैं भाई बहुत सारे इसके, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं सलजम, सलजम के बारे में, तो turnip belong to the family. सलजम आपका कौन सी फैमिली से बिलोंग करेगा? अमेलीफेरी, चीनोपोडियम, चीनोपोडियसी या आपका कुकुर, कुकुर, कुकुर फेरिसी, ठीक है, और यहाँ पे शोलेनेसी। तो सलजम जो आपका बिलोंग करता है वो यहाँ पे कुकुर फेरेसी, ठीक है, इस फैमिली से बिलोंग करता है सलजम। सी आपका क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं आलू का, पोटैटो सोलेनम ट्यूबरोसम। तो potato is a source of vitamin, कौन से सोर्स का विटामिन? तो विटामिन सी का रिच सोर्स माना जाता है आपका आलू, है ना। इसको भी आपको याद कर लेना है। बेसिकली ये चीजें बिल्कुल याद करने के है ही नहीं, बेसिक बेसिक सी चीजें हैं। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं, आपको ये भी पता होगा फूल गोभी में विपटेल के कारण होता है। Whiptail is a cauliflower is, तो कॉलीफ्लावर में जो विपटेल समस्या होती है वो किन की कमी से होती है? तो आपको ऑलरेडी पता है, डिफिशियंसी ऑफ बोरॉन, ऑलरेडी पढ़ा होगा पीएटी में बहुत सारा इसके बारे में, इसकी डिफिशियंसी सारा सब कुछ। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सोलह का, the largest chilli growing state. तो मिर्च के प्रोडक्शन में सबसे फर्स्ट नंबर पर कौन सा स्टेट आता है? तो मिर्च के प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश नंबर फर्स्ट पर आता है और इसकी 57% कंट्रीब्यूशन है। टोटली जो अ, मिर्च प्रोडक्शन होता है वर्ल्ड, अ, मतलब इंडिया में, उसमें 75% तो आपका ओनली आंध्र प्रदेश का कंट्रीब्यूशन है। तो आंध्र प्रदेश आपका फर्स्ट हो गया, ठीक है, लिख लो यहाँ पे एपी आपका फर्स्ट नंबर पे है, इस यहाँ पे लिख देता हूँ थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। तो एपी फर्स्ट पे हो गया, इसको लिख लेना। और इसके बाद आता है आपका तेलंगाना सेकंड नंबर पे हो जाएगा, मिर्च के प्रोडक्शन में आंध्रा जो है एमपी आपका यहाँ पे थर्ड नंबर पे है और फोर्थ नंबर पे जो आपका आता है वो है कर्नाटका, जिसमें सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन आपका किसका है, तो आंध्रा का 57% कंट्रीब्यूशन है। राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, उद्यान का सबसे प्राचीन प्रकार है भाई, the most ancient types of garden. Garden का सबसे पुराना प्रकार कौन सा है, तो आपको पता है ओनली किचन गार्डनिंग सबसे पुराना टाइप्स माना जाता है, सबसे ओल्डेस्ट है, लोग किचन गार्डनिंग करते हैं। तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। इसको भी देख लेना किचन गार्डनिंग का आपका, ठीक है। और market gardening, vegetable gardening, floating gardening question बनते हैं इनसे, खासतौर से फ्लोटिंग गार्डनिंग का क्वेश्चन बन जाता है और मार्केटिंग वेजिटेबल का भी क्वेश्चन बन जाता है, जो मार्केटिंग गार्डन दिया हुआ है, इसको देख लेना आप, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 18 की, इसमें क्या दिया हुआ है, निम्न में से कौन सी सब्जी बारहमासी है, ठीक है। बारहमासी सब्जी कौन सी है, ऑप्शन आप देख सकते हो, एस्पेरिकस जिसको आप हिंदी में बोलते हैं सतावर, जो कि एक मोनोकोड है, कॉलीफ्लावर, गार्लिक और बीन्स, बीन्स आपकी डाइकॉट, गार्लिक डाइकॉट और कॉलीफ्लावर आपका डाइकॉट, लेकिन एस्पेरिकस मोनोकोड है, ठीक है, शतावर। तो इसका राइट आंसर आपका बारहमासी सब्जी है वो शतावर है, एस्पेरिकस, याद रख लेना आप इसको, पूछ लेता है बेसिकली, लेकिन समझ में आ ही गया होगा आपका आंसर। तो बारहमासी आपका एस्पेरिकस है। नेक्स्ट स्वर्णा, किसकी भाई लोकप्रिय वैरायटी है स्वर्णा, पॉपुलर वैरायटी, तो आपका जो है यहाँ पे लिखा हुआ है मेथी, ठीक है, इसको मेथी बोलते हैं, फेनुग्रीक को मेथी बोला जाता है, इसको भी आप याद रख लेना, है ना, क्वेश्चंस आते हैं पेपर में। पाउडरी मिल्ड्यू के कारण होता है भाई, पाउडरी मिल्ड्यू किसके कारण होता है, तो पाउडरी मिल्ड्यू आपको पता है किसके कारण होगा भाई, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, तो पाउडरी मिल्ड्यू आपका फंगस के कारण होता है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस हैं जो कि आप एक पीएटी के में पढ़ के आते हो, एक भी क्वेश्चन ऐसा हाईली नहीं है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, नॉर्मल फंडामेंटल्स का मतलब ये मूलभूत चीजें पूछता है Horticulture की, बिल्कुल स्टार्टिंग से, तो फंगस हो गया, ठीक है। बकाई रोट, बकाई रोट आपने पढ़ा होगा टमाटर में, कुछ इस टाइप से आपका बकाई रोट होता है, आप लोगों को पता टमाटर थोड़ा काले काले सर टाइप के जाते हैं, क्वेश्चंस आते हैं, तो आप इसको भी देख लेना बकाई रोट, है ना। और जो आपका बकाई रोट होता है ये मेनली आपका टमाटर में होता है, और किसके कारण होता है बकाई रोट, तो ये आपका फंगस के कारण होता है, ठीक है, फंगस के कारण आपका बकाई रोट होता है। और जो कि इसका रोग कारक का नाम क्या है, तो फाइटोप्थोरा, फाइटोप्थोरा पैरासिटिका, ठीक है, पैरासिटिका इसका जो है आपका इसका रोग कारक का कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, रोग कारक का नाम होता है। तो एक बार आप इसको देख लेना भाई, बिल्कुल पेपर में पूछता है बकाई रोट के बारे में, दो नंबर में लिख देगा वो बकाई रोट, और आपसे बोलेगा एक से सिम्टम्स वगैरह रोग कारक का नाम लिखो, तो ये चीजें आपको देख लेनी है बकाई रोट, ठीक है। टोमेटो हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं छोटी पत्ती रोग आपका ब्रिंजल में लगता है, है ना। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का The fruit of banana is botanically, वनस्पतिक रूप से बनाना क्या है, तो बनाना आपको पता है एक वेरी है, ठीक है, जो फ्रूट्स के टाइप्स होते हैं तो आपका बेरी है। जितने पीपो आते हैं, पीपो में आपके कुकरबिट्स आते हैं, है ना, तो इनको देख लेना आप, बेरी। नेक्स्ट आपका मैंगोस्टीन, मैंगोस्टीन लीची, तो chromosome number of mangosteen, mangosteen को फलों की रानी कहा जाता है, आप लोगों को पता होगा। तो इसमें क्रोमोसोम नंबर 24 होते हैं आपके, 24 गुणसूत्र होते हैं मैंगोस्टीन में, ठीक है। और आम फलों का राजा होता है तो उसमें आपके 40 क्रोमोसोम नंबर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं Horticulture, बिल्कुल देखो बेसिक बेसिक सब क्वेश्चंस मिल रहा है आपको। The term Horticulture दिया हुआ है, तो Horticulture शब्द की उत्पत्ति आपकी लेटिन भाषा से हुई है, है ना, इसको भी आपको याद रख लेना है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 25, फैमिली ऑफ गबाबा, अमरूद, सीडियम गुहाजाबा का आपसे पूछा हुआ है फैमिली कौन सी है, तो आपको पता है मार्टिएसी आपकी इसकी फैमिली है, सीडियम गुहाजाबा की, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 26 का कि मोनोकोट फ्रूट है, कौन सा फ्रूट है ऐसा मोनोकोट, एक बीजपत्री, इनमें से कौन कौन से एक बीजपत्री फ्रूट है, तो बनाना, बिल्कुल सिंपल, मूसा पैराडिसी का आपका डाइको सॉरी मोनोकोट्स में आता है, है ना, तो इसको आपको याद रखना फ्रूट्स है, और इसमें स्टेम नहीं पाया जाता है, आपको पता ही होगा, झूठा तना पाया जाता है बनाना के अंदर, स्वाद सकर आप छीलते जाओगे छीलते जाओगे तना आपको नहीं मिलेगा कहीं भी बनाना में, तो इसको देख लेना आप। और गाजर का तो आपको पता ही है, गाजर का खाने उपभाग डेबल पार्ट और रूट खाते हैं भाई अपन गाजर का, ठीक है। तो इसको भी आपको डोकस कैरोटा आपका इसका वैज्ञानिक नाम होता है गाजर का, तो रूट इसका खाने योग्य भाग है आपका, और इम्पोर्टेंट है। और अलग अलग टाइप्स की इनकी वेराइटी देख लेना आप, यूरोपियन भी होती है कुछ वेराइटी, कुछ आपकी एशिया टाइप ऐसे टाइप की वेराइटी भी होती है, तो इनको आपको देख लेना है, पेपर में पूछता है भाई, है ना, तो इसको आपको देखना है। और नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं क्लाइमेट्रिक और नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट कौन से होते हैं, तो क्लाइमेट्रिक और नॉन क्लाइमेट्रिक, तो 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा मैंगो, यहाँ पे क्लाइमेट्रिक फ्रूट है, और बाकी ये सारे नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स में आते हैं, ग्रे ग्रेप्स, जामुन, लीची, ठीक है। बेसिकली आप थोड़ा सा इन चीज़ों को एक बार देख लोगे, आपने पढ़ा हुआ ऑलरेडी पीएटी में पढ़ा होगा एग्रीकल्चर बहुत अच्छे तरीके से, Horticulture भी, तो एक बार इनको देख लेना, आपको आराम से सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। Climateric fruit, non climateric, mango हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर 29 का कि आम का व्यावसायिक रूप से किसके द्वारा प्रसारण किया जाता है भाई आम का, मैंगो is a propagation commercially, मतलब व्यापारिक लेवल पर, तो मेनली आपका विनियरी ग्राफ्टिंग, ठीक है, इससे इसका जो है मेनली प्रोपोगेशन आम का किया जाता है। इनार्चिंग भी कहीं कहीं देखने को मिलता है, but mainly binary grafting most है आपका, ठीक है। सीड वगैरह से नहीं करते हैं, सकर्स, टी बडिंग ये कुछ भी नहीं करते हैं, बट मेनली व्यापारिक रूप से आपका ग्राफ्टिंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 का, निम्नलिखित में से बडिंग की कौन सी एक विधि नहीं है, तो सिंपली आपको समझ में आएगा, बडिंग तीनों में दिया हुआ है, इसमें नहीं दिया हुआ, तो ईयर लेयरिंग जो आपका है ये आपकी, अ, जो है एक प्रकार से देखा जाए तो बडिंग की मेथड्स नहीं है। राइट आंसर डी हो जाएगा। तो ये आपके टोटली ऑब्जेक्टिव हो गए हैं भाई यहाँ पे, है ना। और अब हम बात करने वाले आपके क्वेश्चंस की, कौन कौन से क्वेश्चन है आपको पता है। एक क्वेश्चन 3 नंबर का आता है, सिंपली आपको, अ, बता चुका हूँ मैं। तो use of drip systems of irrigation in horticulture crop, horticulture crops में ड्रिप इरिगेशन का क्या इंपॉर्टेंस है आप बिल्कुल लिख सकते हो, ठीक है। यूज क्या है ड्रिप इरिगेशन का Horticulture क्रॉप्स में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे यूजेस हैं। आप खुद से दिमाग से थोड़ा सा, थोड़ा सा पढ़ के आप आराम से लिख सकते हो, बहुत अच्छा, बहुत सारा लिख सकते हो ड्रिप इरिगेशन में खासतौर से। Pruning and, uh, training most important, very very important भाई, इस पे तो 3 स्टार लगाओ इस क्वेश्चन पर। Pruning and training most important है, पेपर में आएगा, प्रूनिंग पूछेगा और यहाँ पे ट्रेनिंग पूछेगा। तो प्रूनिंग काट छांट, ठीक है, और ट्रेनिंग क्या होता है आपको पता है, ट्रेनिंग मतलब वृक्षों की सधाई करना, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट होता है ट्रेनिंग प्रूनिंग, इनमें आपका, अ, अंतर भी पूछता है, ये मैंने देखो यहाँ पे दिया हुआ है, डिफरेंस बिटवीन 3 नंबर में देगा आपको, 5 जो है लिखने हैं। और लिखने का सिंपल तरीका आपको बता, बता, बता चुका हूँ, स्टार लगा के हमेशा जब भी लिखना तब भी स्टार लगा के लिखा करो कुछ भी चीजें, ठीक है। इससे क्या रहेगा आपकी, अ, जो कॉपी चेक करेगा उसको समझ में आएगा, थोड़ा सा सिस्टमेटिक रहता है सारी चीजें। रामायण जैसा मत लिखा करो, जो भी लिख रहे हो तो थोड़ा सा सुधार कर लेना। बाकी प्रूनिंग और मेथड्स एंड ट्रेनिंग जो आपकी है मेथड्स, इनके बारे में डिटेल में पढ़ना। अ, प्रूनिंग कितने टाइप्स की होती है और ट्रेनिंग कितने टाइप्स की होती है। प्रूनिंग आपको सिंपली पता होगा, अ, 2 टाइप्स में इनको डिफाइन किया गया है, प्रूनिंग एंड ट्रेनिंग। प्रूनिंग को ट्रेनिंग भी आपके अलग-अलग मेथड्स होती हैं, सेंट्रल लीडर सिस्टम, अलग-अलग मेथड्स में आप इनको पढ़ोगे, ठीक है, आडूचा वगैरह में ये सब कुछ आपको डिटेल में देखने को मिल जाएगा। तो मोस्ट इंपोर्टेंट है। Sexual and asexual methods of propagation, ये भी आपको पढ़ना है भाई। प्रोपगेशन की आपकी लैंगिक और अलैंगिक मेथड्स, और सेक्सुअल असेक्सुअल में आपको डिफरेंस भी पढ़ना है, आता है पेपर में। जो चीजें आपको बता रहा हूँ अगर इतना देख लोगे तो आराम से आपका हो जाएगा, फिर नहीं देखोगे तो आपके ऊपर है, काम है मेरा बताना, तो मैंने आपको बता दिया है, पढ़ना ना पढ़ना आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अ, मैं तो फिलहाल इसमें कुछ कर नहीं पाऊंगा आपका, अगर नहीं पढ़ रहे हो तो। बाकी देखो एक एज अ टीचर और एज अ मतलब आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ कैसे क्या पढ़ना है, और क्योंकि मैं कॉलेज के साथ निकला हूँ तो वो चीज़ें मेरे को पता है कि किस टाइप से क्वेश्चंस पेपर में आते हैं। पढ़ना और ना पढ़ना आपके ऊपर है, बाकी मैंने बता दिया। सेक्सुअल और सेक्सुअल में अंतर देख लेना और प्रोपगेशन की मेथड्स देख लेना, प्लांटिंग मेथड देख लेना, आपकी जितनी भी प्लांटिंग मेथड्स है, square method, contour method, rectangular method और फिलर मेथड, जितनी बहुत सारी मेथड्स हैं तो उनको एक बार डिटेल में आप पढ़ लेना और अच्छे नंबर मिल जाएंगे अगर आप इन चीज़ों को, क्योंकि यही आपका थेम थ्योरी में आता है। और ऑर्चर्ड्स को भी देख लेना, ठीक है, ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑर्चर्ड्स, एक ऑर्चर्ड्स के उद्देश्य क्या होते हैं ऑर्चर्ड्स, ठीक है, और ऑर्चर्ड की डेफिनेशन 2 नंबर में आ जाती है, डेफिनेशन लिखिए भाई ऑर्चर्ड्स किसको बोलते हैं, वो लिख देगा ऑर्चर्ड्स, आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इनको आप देख लेना। और difference between training and pruning ये आपको पहले ही ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो ये क्वेश्चन से कुछ अगर आप इतना भी कर लेते हो तो सफिशियंट है, आराम से आप यहाँ पे मेनली 20 नंबर, 25 नंबर तक, 22 नंबर तक आराम से आप अपने मिड टर्म में लेके आ जाओगे, ठीक है। जो बोला है उतना अगर कर लोगे, नहीं करते हो तो फिर तो आपको पता है, ठीक है। अ, बाकी क्वेश्चंस मैंने बता दिए और डाउट आता है तो फॉलो कर लेना, आस्क कर सकते हो मेरे से, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, है ना, थोड़ा बहुत आगे पीछे देख लेना तो आपका आराम से हो जाएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। बस मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।